Hey everyone, welcome to my channel Nitsanj kitchen. आज हम बनाने वाले हैं आलू का एक बेहतरीन नाश्ता, जिसे आप तक पहले कभी नहीं बनाया होगा अपने घर में। बहुत ही टेस्टी, बहुत ही डिलीशियस और बहुत ही क्विक। जैसे आलू तो हमारे घर में पड़े ही होते हैं, उससे आज हम एक बेहतरीन नाश्ता बनाएंगे। आवाज़ आप लोग सुन लीजिएगा इसकी, कितना क्रिस्पी है ये, सुनिए ना आपने। तो चलिए अभी बिना हमारा टाइम वेस्ट किए हम इसकी रेसिपी बनाना स्टार्ट करते हैं। उससे पहले जिन लोगों ने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब करो, और वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करो और शेयर करो। तो सबसे पहले मैंने यहाँ पर तीन आलू उबाल कर लिए हैं और इसे ठंडा किया है मैंने। और ठंडा करने के बाद हमने इसे स्मैश करना है अच्छे से। स्मैश होने के बाद मैंने इसमें दो बारीक कटे हुए ग्रीन चिलीज़ ऐड की है, एक थोड़ा सा इतना धनिया ऐड किया है, ग्रेटेड चीज़ ऐड किया है मैंने इसमें, ये अमूल का चीज़ है, क्यूब क्यूब वाला चीज़। इसमें one four tablespoon pepper powder add किया है, हाफ टेबल स्पून चिली फ्लेक्स और हाफ टेबल स्पून ओरेगेनो। और नेक्स्ट हम इसमें डालेंगे अभी कॉर्नफ्लोर एक चम्मच और एक चम्मच मैदा, तो इसे ग्रिप आने के लिए, क्योंकि हम इसकी टिक्कियाँ बनाएंगे ना इसलिए। और इसमें स्वाद अनुसार नमक ऐड करना है। तो ये सारी चीज़ें हमने अभी अच्छे से मिक्स करनी है और इसका एक डो बनाना है हमें। जैसे हम लोग आटा लगाते हैं ना, जैसे चपाती वगैरह बनाने के लिए जैसे हम लोग आटा गूंदते हैं ना, तो उसी प्रकार से गूंदना है। अगर आपको लगे ये हाथ को आपको चिपकता है ना, तो इसमें थोड़ा सा आप लोग तेल ऐड कर सकते हैं, एक हाफ स्पून इतना, क्योंकि नहीं तो वो बाद में हाथ को नहीं चिपकेगा। मैंने यहाँ पर नहीं किया है ऐड, तो मेरा आटा लगकर अभी तैयार है। तो इसकी अब हम स्लरी प्रिपेयर करते हैं। तो सबसे पहले मैंने यहाँ पर एक टेबलस्पून लिया है कॉर्नफ्लोर और उसी मात्रा में एक टेबलस्पून मैदा, उसमें मैंने डाला है थोड़ा सा नमक और चार पाँच पिंच इतना पेपर पाउडर। और ये सारी चीज़ें हमने थोड़े से पानी में इसे मिक्स करनी है। इसकी हमने ऐसी ज़्यादा पतली ही नहीं और ज़्यादा गाढ़ी नहीं, ऐसे मीडियम से हमने इसकी कंसिस्टेंसी में ऐसी स्लरी बनाकर प्रिपेयर करनी है। नेक्स्ट हमने लिया है यहाँ पर सेविया, जिसे हम लोग कोट करेंगे, ब्रेड क्रम से हम नहीं करेंगे, सेविया से करेंगे। सेविया से बहुत क्रिस्पीनेस आता है। तो बड़े बड़े सेविया रहते हैं तो आपको उसको छोटे ऐसे करने हैं। ऐसे आप लोग दबाओगे ना थोड़े प्रेशर में तो वो छोटे हो बन जाते हैं। तो नेक्स्ट हम आलू की ऐसी गोल गोल टिक्कियाँ बनाएंगे। आप लोग कोई भी शेप बना सकते हैं, आपके पास जब मोल्ड हो तो भी आप लोग मोल्ड से भी बना सकते हैं। तो मैंने यहाँ पर नॉर्मल जैसे हम लोग टिक्की बनाते हैं आलू की, तो वैसे बनाई है।
आप लोग स्टार शेप, कौन सा भी शेप लेके बच्चों के लिए शेप्स लेके आप लोग बना सकते हैं। तो सारी प्रकार से मैं हमने यहाँ पर ये टिक्कियाँ बनाकर रेडी की है अभी। जब टिक्कियाँ बन जाए तो हम एक एक करके इसे स्लरी में डिप करेंगे और जो हमने सेवियाँ ली थी उससे हम अच्छे से इसे कोट करेंगे। और कोट करने के बाद हम लोग इसे 10 मिनट तक साइड में रखेंगे ताकि वो अच्छे से सेवियाँ उसे चिपक सके। तो हल्के हाथों से आपको ये पहले स्लरी में डिप करना है और बाद में सेवियाँ उसे लगानी है। सेविया से बहुत क्रिस्पीनेस आता है, ज़रूर ट्राई करना ये सेविया की आ, मेरी रेसिपी है, बहुत आपको अच्छा लगेगा और बहुत। तो तेल हमारा गर्म हो चुका है तो एक एक करके हम इसमें टिक्कियाँ ऐड करेंगे। तो हमने यहाँ पर आ, सारे एक साथ ही डाली है क्योंकि हमारा वेसल के ऊपर रहता है। आपका कढ़ाई जब छोटी हो तो क्राउड नहीं करना चाहिए, एक एक करके या दो दो करके आप लोगों को निकालनी है। और जैसे आपको लगे ये कलर बदलना स्टार्ट हो रही है, गोल्डनिश बन रही है एक साइड से, तो आप लोग उसके फ्लिप करना है दूसरे साइड में। ये मीडियम टू लो फ्लेम में मैंने पका कर रेडी की है। तो जैसे आपको लगे ये क्रिस्पीनेस इसका आ जाए तो आप लोगों आप लोगों ने इसे टिश्यू पेपर पर उतारने हैं, तो एक्सेस जो ऑयल रहता है वो ऑब्जर्व होने के लिए। तो यहाँ पर हमारी टिक्की बनकर तैयार है। बहुत ही क्रिस्पी और डिलीशियस टिक्की, गोल्डन जैसे देख सकते हैं आपका कलर, इसका कितना प्रिटी कलर आया है। और कौन से भी डिप्स के साथ आप लोग सर्व कर सकते हैं। यहाँ पर मैंने लिया है सॉस, वो भी चिली वाला सॉस, तो मुझे चिली सॉस बहुत पसंद है, बहुत अच्छा लगता है। तो आप लोग देख सकते हैं यहाँ पर बहुत ही इसकी अच्छी कोटिंग आई है। आपने कभी ऐसी करी नहीं होगी जैसे सेविया की जो कोटिंग देते हैं ना, वो यूजुअली कोई नहीं बताता है। ये ज़रूर बनाना आपके घर में बहुत ही क्रिस्पी लगता है। ज़रूर शेयर करें अपने दोस्तों के साथ, और जब भी कोई आए ना अपने घर में तो ज़रूर उनको ये खिलाना और उन्हें बताओ ये रेसिपी कैसे बनती है, और मुझे कमेंट में भी बताओ आपको मेरी रेसिपी ये कैसी लगी।
तो।
तो तब तक के लिए बाय बाय।